नमस्कार दोस्तों, Darbhanga Rocks में आपका स्वागत है। सीतामढ़ी के साँसें रोक देने वाला ये मेहसौल गुमटी, जहाँ पर फाटक गिरने के बाद लोगों की साँसें रुक जाती थीं, घंटों, दो घंटे, चार घंटे, दिन भर यहाँ पर लोग रुके रहते थे। शायद अब उन्हें यह नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि अब खबर ये आ रही है, खुशखबरी है कि अब बात बन जाएगी और सीतामढ़ी का जो ये जो मेहसौल ओवरब्रिज दिखाई दे रहा है, ये शायद अब बन जाएगा, क्योंकि ऐसी खबर आ रही है कि रेलवे बोर्ड ने इसके रिवाइज एस्टिमेट को जो है वो मंजूर कर लिया है। और ये जो यहाँ पर दिन भर लोग प्रोटेस्ट करते थे, यहाँ पर लोग परेशान होते थे, जाम से जूझते रहते थे और सर फोड़ते रहते थे अपना, अब उन्हें ये इससे निजात मिलेगी। और सांसद सुनील कुमार पिंटो ने ये खुशखबरी दिया है और उन्होंने कहा कि जो वादा उन्होंने किया था उसे पूरा कर दिया। और सीतामढ़ी जिलावासियों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। वर्षों से लंबित प्रतीक्षारत मेहसौल ओवरब्रिज को रेल मंत्रालय द्वारा स्वीकृत कर लिया गया है और माननीय प्रधानमंत्री और रेल मंत्री और सीतामढ़ी के जिलावासियों को बहुत बहुत हार्दिक बधाई उन्होंने दे दी है। तो इस तरह से उन्होंने ये शुभकामनाएँ देते हुए आपको बता दें कि सांसद महोदय ने हाल ही में एक चिट्ठी नए रेल मंत्री जो बने हैं अश्विनी वार्ष्णेय ने उनको वैष्णव, उनको ये चिट्ठी लिखी थी और उसके बाद ये अब जो चिट्ठी आई है रेलवे बोर्ड की वो देख लीजिए, 18 तारीख की का 19 तारीख का ये रेलवे बोर्ड का चिट्ठी है, जिसमें रेलवे बोर्ड ने जो है साफ-साफ लिखा है कि combined detail estimate for construction of road over bridge in lieu of level crossing number 56 between Parsauni Sitamarhi. तो ये जो uh, उसमें रिवाइज एस्टिमेट में ये लिखा गया कि टोटल कॉस्ट जो है वो पचासी करोड़ का है, करीबन पचासी छियासी करोड़ का, जिसमें कि रेलवे का शेयर है 21 करोड़ का, यानी करीब 22 करोड़ का, और उसमें स्टेट गवर्नमेंट का जो शेयर है वो तिरसठ करोड़ या चौंसठ करोड़ का करीब है। तो दोनों मिल करके स्टेट गवर्नमेंट और रेलवे गवर्नमेंट ने अपना अपना एस्टिमेट शेयर करके रेलवे ने अपनी तरफ से बात को ओके कर दिया है। अब देखना है बिहार सरकार इसको कब इस पर सहमति देती है। लेकिन पिंटो जो हैं, सुनील पिंटो सांसद, वो इसमें क्रेडिट ले रहे हैं और ये दुखी भी थे और पिछले दिनों इन्होंने रेल मंत्री को चिट्ठी लिख करके अपनी व्यथा को सुनाया भी था और 28 तारीख की चिट्ठी थी जिसमें उन्होंने लिखा था, आदरणीय वैष्णव जी, इसमें मेरी हँसी उड़ाई जा रही है, मजाक उड़ाया जा रहा है और बड़े दुख के साथ मैं ये लेटर लिख रहा हूँ। वर्षों से काम अधूरा होने के कारण जनता द्वारा जनप्रतिनिधि और सरकार की हँसी उड़ाई जा रही है। अतः आपसे अनुरोध है कि जनता के आक्रोश से हमें बचाते हुए शीघ्र अतिशीघ्र आरओबी के निर्माण पर आदेश देने की कृपा करें, जिससे जनता का जनप्रतिनिधि तथा भारत सरकार के प्रति विश्वास बना रहे। तो इन्हें पता था कि लोग गुस्से में हैं, उनकी हँसी उड़ा रहे हैं, उनका मजाक उड़ा रहे हैं। और यहाँ पर सेल्फी पॉइंट भी पिछले दिनों तस्वीर भी वायरल हुई थी, जिसमें कुछ युवा आए थे और उन्होंने यहाँ पर सेल्फी पॉइंट बनाने की बात की थी और नाकामियों का इन्होंने जश्न मनाया था, यहाँ पर केक काटा गया था।
और इससे भी वो दुखी, सांसद महोदय दुखी, क्योंकि इसमें प्ले कार्ड्स जो दिया गया था या जो पोस्टर लगाया गया था उसमें सांसद महोदय यानी पिंटू जी को निकम्मा बोला गया था और इसी से वो दुखी भी थे कि पिंटू जी निकम्मा है, ये लिख करके दिखाया गया था। तो उन्होंने इस पर एक जवाबी एक चिट्ठी भी जारी की थी और उसमें उन्होंने अपनी ढेर सारी उपलब्धियां बताई थी कि उन्होंने पिछले दो सालों में क्या किया है। देखिए, सुनील कुमार पिंटू ने लेटर जारी किया था छब्बीस पाँच को और इसमें सीतामढ़ी सांसद के कार्यकाल का दो दो वर्ष पर उन्होंने पंद्रह उपलब्धियां गिनाई थी। टोटल पंद्रह उपलब्धियां, ये देखिए, माफ़ कीजिएगा, बारह उपलब्धियां। इसमें बारह उपलब्धियों में जो क्या क्या है वो देख लीजिए सिलसिलेवार तरीके से कि प्रधानमंत्री सहायता कोष से चालीस आदमी को तिरपन लाख तिरसठ हज़ार रुपये की राशि उन्होंने मुहैया कराई। दूसरा था सीतामढ़ी सुरसंड नेशनल हाईवे 104 का उन्होंने काम पूरा करवाया। तीसरा, बथनाहा क्षेत्र में 50 वर्षों से लंबी चार बड़े पुल का निर्माण उन्होंने कराया। चौथा, उन्होंने कहा कि सीतामढ़ी शहर के मेन रोड पसरा में जानकी स्थल और किरण चौक बरियारपुर चार लेन तक का सड़क सड़क निर्माण कराया। इसके बाद पांचवा छठा उन्होंने कहा कि ज़िला में 21 जगह आई मा, आ, मास्क लाइट और सीतामढ़ी मेडिकल कॉलेज का कार्य शुरू कराया। इसके अलावा सीतामढ़ी दरभंगा और सीतामढ़ी मुजफ्फरपुर रेल लाइन का विद्युतीकरण कराया। इसके अलावा सीतामढ़ी नगर परिषद से नगर निगम में परिवर्तन कराने में उनकी भूमिका रही। इसके बाद नेशनल हाईवे सतहत्तर का थुम्मा प्रेमनगर सुबही भूती बाजार से गुजरने वाली सड़क का निर्माण कराया। पुपरी रेलवे ओवरब्रिज का निर्माण शुरू कराया। उसके बाद पुनौरा में नया अतिथि भवन का निर्माण कराया और बारहवां उन्होंने लिखा कि सीतामढ़ी इंजीनियरिंग कॉलेज का लोकार्पण किया। और साथ के साथ उन्होंने ये भी बताया कि चंद लोग सोशल मीडिया में निकम्मा सांसद का संबोधन करते हैं, उनको मैं बतलाना चाहता हूं कि सोशल मीडिया पर कुछ भी लिखने से पहले कम से कम सांसद के कार्य की जानकारी समय समय पर लेते रहें, इससे आपका ज्ञानवर्धन होगा। तो इतने दुखी थे वो निकम्मा कहे जाने पर कि उन्होंने अंत में लिख भी दिया कि निकम्मा शब्द से संबोधित किया जा रहा है तो वो ये कार्य देख लें कि उन्होंने पिछले दो साल में क्या क्या किया है। तो उन्होंने उपलब्धियां गिनाई, लेकिन सांसद महोदय अगर ये रेल ओवरब्रिज आप बनवा देते हैं तो इस, इसका ना आपका नाम इतिहास में दर्ज हो जाएगा। तो अब आपको जो दुखी दुख हुआ है वो वो बात सही है, लेकिन ओवरब्रिज निर्माण न होने के कारण जो लोग दुखी हो रहे हैं रोज़ाना, उनका क्या? तो अब समय आ गया है कि आपने अगर रेलवे बोर्ड से पास करवाया है और बिहार सरकार के अब पाले में गेंद आ गई है, तो अब आपकी ये भूमिका है कि जदयू के आप सांसद हैं तो जदयू की सरकार भी है बिहार में, डबल इंजन की सरकार है, तो आप ओवरब्रिज का निर्माण अतिशीघ्र करा करा करके इतिहास में अपना नाम दर्ज कराइए। और सीतामढ़ी को जो ये सिरदर्द है, जो पिछले कई वर्षों से कई दशकों से ये सिरदर्द है, इससे मुक्ति दिलवाइए, इस इस आफत से उन्हें आज़ाद कराइए, तो आपकी आ, का जो नाम है वो और बढ़ेगा और आपका नाम शायद इतिहास पुरुष में दर्ज किया जाएगा कि सांसद पिंटो ने ही ये काम को करवाया। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा जरूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। कुछ और वीडियो के साथ आज आप देखते हैं Darbhanga Rocks bihar on spot भी। शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद, जय बिहार, जय मिथिला।